जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 मई और 6 मई के कुम्भ राशिफल के बारे में। 5 और 6 मई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, ग्रह नक्षत्र कैसे होंगे, योग क्या बनेंगे, उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, बच्चों की शिक्षा कैसी रहेगी, कार्यक्षेत्र, आपका स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, सभी के बारे में हम जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल का आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों चलिए जान लेते हैं कि 5 और 6 मई के दिन क्या तिथि होगी, क्या योग बनेंगे। 5 मई की बात करते हैं, शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि है जो कि ग्यारह बजकर इक्कीस मिनट रात्रि तक रहेगी। इस दिन हस्त नक्षत्र लग रहा है और सिद्धि नाम का योग बन रहा है। ये मंगलवार का दिन है। सूर्य मेष राशि में चल रहे हैं और चंद्रमा सुबह तक कन्या राशि में रहेंगे, उसके बाद तुला राशि में प्रवेश कर जाएंगे। इस दिन रवि योग बन रहा है शाम को साढ़े चार बजे से और अगले दिन सुबह तक ये रवि योग बनने वाला है। इस दिन का जो शुभ मुहूर्त है वो ग्यारह बजकर उन्नीस मिनट से सुबह के और दोपहर के बारह बजकर चवालीस मिनट तक रहने वाला है। अब 6 मई की बात करते हैं। 6 मई शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है, उसके बाद चित्रा नक्षत्र है दोपहर तक, उसके बाद स्वाति नक्षत्र लगेगा। इस दिन रात्रि तक सिद्धि नाम का योग बनेगा जो बेहद शुभ योग है। ये बुधवार का दिन है, चंद्रमा तुला राशि में है, सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में चल रहे हैं। इस दिन भी रवि योग रहने वाला है और इस दिन का जो अमृतकाल समय है वो सुबह आठ बजकर बारह मिनट से नौ बजकर सैंतीस मिनट तक। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब हम जानेंगे कि ये नक्षत्रों और ग्रह नक्षत्रों का जो प्रभाव है वो आपकी दिनचर्या पर किस तरह से पड़ने वाला है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, चंद्रमा की स्थिति की अगर हम बात करें तो चंद्रमा आपके नवम भाव में है, भाग्य के भाव में है। तो एक तो इस दौरान आपका भाग्य आपका साथ देता हुआ दिखाई देगा। अगर आपने कुछ पहले निवेश कोई किया हुआ था तो उसका फ़ायदा अब आपको देखने को मिल सकता है। वो आपकी आपको धन लाभ इस समय करा सकता है। पारिवारिक जीवन में भी आप संतुलन बनाकर चलेंगे और अपने परिवार में अच्छा आपका जो संतुलन है वो अच्छा बना रहेगा। पिता के साथ आपके संबंधों में ज़रूरी बदलाव ज़रूर होंगे। कुंभ राशि के जो जातक अपने परिवार के साथ रहते हैं या किसी धार्मिक कार्यक्रम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आप अपनी सुरक्षा के इंतज़ाम के लिए कदम ज़रूर उठाएं।
जो भाग्य भाव का चंद्रमा है, यानी तुला राशि में, यहाँ कोई ऐसा ग्रह नहीं है जो चंद्रमा को दूषित कर रहा है, इसीलिए मानसिक स्थिति आपकी अच्छी रहेगी, आपकी सोच अच्छी रहेगी और उच्च उस सोच के जरिए आप बहुत कुछ आगे करते हुए भी नजर आएंगे। इस दो दिनों में आपके लिए सेहत संबंधी परेशानियां भी नज़र नहीं आएंगी, सेहत भी आपकी अच्छी रहेगी। और देखिए, आपकी जो किसी भी कार्य करने की सोच है वो नई होगी, नए विचार आपके मन में आएंगे, नई सोच और नए विचार के साथ आप अपने सभी कामों को संपन्न कर पाएंगे। जो रिसर्च के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, प्रोफेशनल्स हैं या ऐसे विद्यार्थी हैं, वो इस समय अपना पूरा फोकस अपने काम पर लगाने वाले हैं। इस समय पारिवारिक स्थिति बेहद अच्छी रहेगी और अपने परिजनों के साथ आप अच्छा वक्त बिताएंगे। आप अपने आप को काफ़ी बेहतर महसूस करेंगे। काम का दबाव कम रहेगा, जिसकी आपने उम्मीद नहीं की वैसा कम आपके लिए रहेगा। दोस्तों का साथ मिलेगा, अपने परिवार का साथ आपको मिलेगा और एक लंबे अंतराल के बाद अपने काम से जो घर बैठकर काम कर रहे थे उन्हें थोड़ी सी रियायत संभलती हुई नजर आएगी। कुछ ऐसे लोग जो मल्टीनेशनल कंपनीज में काम करते हैं उनके लिए कोई नई चीज़ सीखने को उनको मिल सकती है। इस समय हो सकता है आपकी कंपनी अपने कार्यक्षेत्र में कुछ बदलाव लाने की कोशिश कर रही हो और आपको कुछ अपने काम के सिलसिले में नई चीज़ें सीखने का मौका मिले, जो थोड़ी शुरुआत में मुश्किल ज़रूर लग सकती हैं, लेकिन धीरे-धीरे आप हर चीज़ को अपने, आ, अपने माइंड में रख पाएंगे और अच्छे से आप सीख पाएंगे। देखिए, मंगल ने भी सोमवार से आपके जो राशि में प्रवेश किया है, यानी कुंभ राशि में ही प्रवेश किया है। इससे आपके हौसले तो बहुत बढ़ेंगे, आप एनर्जेटिक तो बहुत रहेंगे, लेकिन आपके स्वभाव में उग्रता देखने को मिल सकती है, इसलिए थोड़ा सा सावधानी ज़रूर रखनी होगी। और राहु की दृष्टि अनावश्यक तिगड़म के साथ वैचारिक परेशानियों को जन्म दे सकती है, इसलिए आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा और अपने क्रोध पर संयम रखना होगा। वाणी में मधुरता रहेगी और कठोरता भी रहेगी, यानी दोनों ही तरह की आपके लिए यहाँ, यानी ऐसा होगा कि कुछ अच्छी बातें करते करते आप तुरंत उग्र भी हो सकते हैं और उस उग्र स्वभाव में आप किसी को कुछ ऐसे अपशब्द भी बोल सकते हैं या वाद विवाद की स्थिति में फंस सकते हैं। तो इसलिए आपको थोड़ा सावधानी यहाँ रखनी होगी। एनर्जेटिक आप खूब रहेंगे, उस एनर्जी का आपको बस फ़ायदा उठाना है। साथ ही इन दो दिनों में आप कुछ ऐसे कामों को भी कर सकते हैं जिनके बारे में आपने केवल सोचा था और आपको ऐसा करना आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद भी साबित होगा। इससे आपको फ़ायदा होगा। लोगों को लगेगा कि शायद उन्होंने आप, आप, आपसे ऐसी कल्पना ही नहीं की थी। कुछ ऐसे काम आप कर सकते हैं। पिता के साथ भी अच्छा समय आप बिताएंगे और आपको इस समय कुछ ऐसी सलाह भी मिल सकती है जो आने वाले वक्त में आपके बेहद काम आने वाली है। अगर आप घर से बाहर रहते हैं तो इस अवधि में खान पान के दौरान ज़रूर थोड़ा सा ध्यान रखें।
इस समय अवधि में आपका मित्रों की सहयोगिता आपको कुछ लाभ की प्राप्ति करा सकती है। और देखिए, किसी भी पैसों को लेकर कोई वाद विवाद की स्थिति अगर आपको पैदा होती हुई दिखाई दे तो आप कोशिश यह करें कि उस विवाद से आपको बचना है। उस विवाद से आप बचेंगे तो आपकी मानसिक स्थिति भी अच्छी रहेगी और जो बेकार की आपके अंदर उग्रता आएगी उसको आपको दबा कर रखना है। अब हम बात करते हैं आपके पारिवारिक जीवन की, आपके प्रेम जीवन की, दाम्पत्य जीवन की। तो पारिवारिक स्थिति इन दो दिनों में बेहद अच्छी रहेगी। अपने परिजनों के साथ आप अच्छा वक्त बिताएंगे। जो प्रेम संबंध में हैं उनके प्रेम संबंध मजबूत बनते हुए दिखाई देंगे। विवाहित लोगों का दाम्पत्य जीवन मधुर रहेगा। और देखिए, इस समय कुछ लोग नए स्टार्टअप पर फोकस कर सकते हैं, कुछ नई बातें सोच सकते हैं जिनको वो अपने जो दिनचर्या है उसमें लाना चाहेंगे। तो अगर आप ऐसा कुछ सोच रहे हैं तो उस पर आप अमल ज़रूर करें। निश्चित रूप से आपको आगे बढ़ने के कई मौके मिल सकते हैं। तो नया स्टार्टअप की तरफ आप फोकस कर सकते हैं और वो आपको आगे तरक्की की राह पर भी लेकर जा सकता है। पारिवारिक स्थितियां बेहद अच्छी रहेंगी। इन दो दिनों को आप अपने परिवार के साथ, अपने अपनों के साथ बहुत अच्छे तरीके से गुजारने वाले हैं। अपने बच्चों की तरफ आप काफ़ी फोकस्ड रहने वाले हैं। विद्यार्थियों की अगर बात करें तो विद्यार्थियों के लिए भी देखिए समय काफ़ी अच्छा है। भाग्य भाव का चंद्रमा है जो मानसिक रूप से आपको शांति देगा और साथ ही काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे, जिससे आप अपनी पढ़ाई पर अगर फोकस करते हैं तो कठिन से कठिन जो आपका विषय है उस पर भी आप मजबूत पकड़ बना सकते हैं। आपके जो छुटा हुआ काम था, कोई पेंडिंग वर्क था, आप उसको पूरा कर पाएंगे। तो ये समय विद्यार्थियों के लिए भी काफ़ी अच्छा रहने वाला है। इस समय अवधि में अगर हम आपके स्वास्थ्य की बात करें तो देखिए, स्वास्थ्य संबंधी कोई ऐसी बड़ी परेशानी नहीं दिखाई दे रही है। स्वास्थ्य इन दो दिनों में आपका अच्छा रहेगा, कोई ऐसी परेशानी नहीं। बस खाने पीने पर आपको थोड़ा ध्यान ज़रूर रखना है। खाने पीने पर अगर आप ध्यान रखते हैं तो निश्चित रूप से ये समय शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित होने वाला है। साथ ही इस समय आप देखिए कुछ लंबे अंतराल के बाद किसी बहुत ही खास मित्र से मिल सकते हैं, कोई पुराना दोस्त आपसे मिल सकता है। जोश और उत्साह का संचार आपके अंदर अचानक से होगा। ये मुलाकात तकनीक के ज़रिए भी हो सकती है, यानी आप ऑनलाइन भी मिल सकते हैं, इंटरनेट के ज़रिए भी आप मिल सकते हैं। तो ये ऐसा समय होगा कि जब आप अपने साथी के साथ उन ऐसे लम्हों को याद करेंगे, उन मित्रों के साथ मिलकर आप ऐसी बातें याद करेंगे जिससे मन प्रसन्न हो जाएगा। तो ये समय काफ़ी हद तक आपके लिए अच्छा है और आर्थिक स्थिति को भी बेहतर बनाने वाला है। कुछ भविष्य के बारे में आप कुछ प्लानिंग करेंगे, कुछ नई बातें आप सोचेंगे और इन ऐसी चीज़ों को सोचकर आप उन पर अमल करने की कोशिश भी करेंगे। तो समय काफ़ी अनुकूल है। और देखिए, जब आप आगे बढ़ने के लिए कदम उठाते हैं तो भाग्य आपका साथ देता है। इसीलिए कुछ अगर आप नया सोचते हैं तो उस पर अमल करने की कोशिश आप ज़रूर करें।
साथ ही देखिए, अपने कार्य क्षेत्र में जो घर बैठकर काम करें वो नई तकनीक का उपयोग करते हुए भी दिखाई दे सकते हैं। आप अपने व्यवसाय को नई दिशा देने में सफल होंगे। इसीलिए आपको सिर्फ पॉजिटिव रहना है और अपने काम की तरफ ध्यान देना है। आप घर बैठकर काम करें तब भी, अगर देखिए काम बंद था तो जल्दी ही वो शुरू भी होगा और कुछ लोगों का शुरू हो भी चुका है। तो इस समय धैर्य से काम करेंगे तो आप निश्चित रूप से खुद को स्वस्थ भी रख पाएंगे और अपने आसपास के वातावरण को भी शुद्ध और अच्छा रख पाएंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।